हेलो एवरीवन, आप सभी को फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने ही चैनल में। और गुड मॉर्निंग आप सभी को। अभी सुबह का टाइम हो रहा था और अर्पित और उसके पापा आज छुट्टी पे है, मतलब आज है संडे। तो यहाँ पर देखिए मैं सुबह सुबह अपने काम पे लगी हूँ। तो सुबह नाश्ता वगैरह हम सभी का हो गया है। संडे का दिन थोड़ा सा ना हम लोगों का रूटीन अलग होता है, मतलब नाश्ते में कुछ अलग खा लेते हैं, लेट करके थोड़ा सा लेट करके उठते हैं कभी-कभी। और कभी-कभी जब बहुत सारा काम होता है संडे के दिन पे तो क्या करते हैं, बहुत जल्दी उठ जाते हैं। मतलब दूसरे दिन जितने टाइम पे उठते हैं ना उससे कई गुना पहले। <laughs> तो ऐसा होता है कभी-कभी, मतलब रूटीन का कुछ ठीक ठिकाना नहीं रहता है संडे के दिन के, संडे के दिन में। <laughs> तो आज ना मेरा गला थोड़ा सा आप लोगों को अलग सा लग रहा होगा, तो मेरा थोड़ा सा जुकाम है, इस वजह से कल मेरा वीडियो भी नहीं आया। और कल स्वतंत्रता दिवस था, तो अर्पित ने अपने स्कूल पे ना परफॉर्म किया, उसके स्कूल भी गए थे और बारिश हो रहा था तो भीग भी गए थे थोड़ा सा, तो इस वजह से मेरा जुकाम है। और आप लोगों को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। और उसका ना वीडियो आप लोगों को कल मिलेगा, तो आप लोग देख लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए सुबह सुबह ना मैं लंच के तैयारी में लगी हूँ। तो यहाँ पर मैं पपीता काट रही हूँ और करेला बाहर निकाला है फ्रिज से, तो करेला भी फ्राई करूँगी, पपीता भी फ्राई करूँगी और फ़िश बनाऊँगी। तो यहाँ पर करेला देखिए मैं काट रही हूँ। करेला ना थोड़ा सा मोटा मोटा करके काटूँगी। तो करेला फ्राई करने में ये वाला जो करेला है थोड़ा सा पक गया है, आप देख सकते हो अंदर का जो बीज है ना वो थोड़ा सा रेड रेड हो गया है। तो ये देखिए <laughs> मैंने बड़ा बड़ा काटा है और इसको मैं अच्छे से तेल में फ्राई करूँगी। तो चलिए सब्जी काट लिया है, अभी मैं यहाँ पर फ़िश धो लेती हूँ। तो यहाँ देखिए फ़िश जो है थोड़ा सा साफ़ करना पड़ रहा है, अच्छे से साफ़ नहीं किया गया है, तो साफ़ कर लेती हूँ और फिर मैं खाना बनाऊँगी। तो उधर खाने में चावल मैंने चढ़ा दिया है, आप देख सकते हो। तो चावल हो गया है और जो सब्जी मैंने काटा था ना वो भी हो गया है, पपीता और करेला। और दाल भी बनाया है अर्पित के लिए, क्योंकि अर्पित फ़िश का जो करी है वो नहीं खाता है, फ़िश भी नहीं खाता था, लेकिन आजकल मैं फ़िश उसको खिला रही हूँ, थोड़ा सा चालाकी करके बता सकते हो या ऐसा बोल सकते हो।
क्योंकि फ़िश अगर देख लेगा तो देख के वो जानबूझ के नहीं खाएगा, उसको छुपा के अगर खिलाऊँगी ना कि उसको ना लगे कि ये फ़िश है तो वो खा लेता है। तो यहाँ पर देखिए कढ़ाई में तेल अच्छे से गरम कर लूँगी, उसके बाद ही फ़िश डालूँगी। जब तक कढ़ाई में तेल गरम होता है तब तक मैं फ़िश में हल्दी और नमक लगा लेती हूँ। तो क्या होगा, फ़िश अगर अच्छे से तेल कढ़ाई में गरम नहीं हुआ ना तो फ़िश लग जाएगा, कढ़ाई में चिपक जाएगा। और अगर आप अच्छे से कढ़ाई को और तेल को गरम कर लेते हो तो फ़िश कभी भी नहीं चिपकेगा, कभी भी नहीं। तो ऐसा एक टिप्स भी बता सकते हो, कुछ भी बोल सकते हो। तो ऐसे आप लोगों की अगर फ़िश कढ़ाई में चिपक जाता है तो ये एक बार ट्राई कीजिएगा। तेल को अच्छे से गरम कर लीजिएगा, जब तक ना धुआँ छोड़ दे, तेल एकदम से धुआँ उगने लगे तभी फ़िश को छोड़ना है। तो ये देखिए मैंने पहले ना चार पीस डाले हैं फ़िश के, तो इसको अच्छे से मैं फ्राई कर लेती हूँ और उसके बाद मैं इसको कच्चा केला और आलू डाल के पकाऊंगी। तो कैसे मैं बनाती हूँ आज फ़िश वो आप लोगों को आज मैं शेयर करूँगी, तो आप लोग ज़रूर देखिएगा, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। उम्मीद है आप लोगों को अच्छा ही लगेगा और थोड़ा सा भी अच्छा लगे ना तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिएगा और अच्छा अच्छा ब्लॉग बनाने के लिए। तो एक लाइक तो बनता है ना <laughs> आप लोगों के, इतना तो रिश्ता हम लोगों का बन गया है, तो एक लाइक की डिमांड कर रही हूँ, एक लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए जिनको ये ब्लॉग देखने को पसंद है, ये वाला ब्लॉग, ऐसा ब्लॉग देखने का, डेली लाइफस्टाइल देखने का, तो उनके साथ शेयर कीजिए। और अभी तक अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, तो जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी आपके पास नोटिफिकेशन आएगा और वीडियो साथ ही साथ आप देख पाएंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर फ़िश फ्राई कर लेती हूँ। और जो लोग नॉनवेज नहीं खाते हैं उनके लिए सॉरी, क्योंकि हम लोग बंगाली हैं ना, तो हम लोग नॉनवेज खाते हैं, तो क्या कर सकते हैं। हमारा जो डेली लाइफस्टाइल है वही मैं शेयर करती हूँ ना आप लोगों के साथ। अगर मैं ये सब स्किप कर दूँगी तो आप लोगों को कैसे पता चलेगा कि हमारी लाइफस्टाइल कैसा है, है ना। तो जो हमारा लाइफस्टाइल है, जैसा हमारा रहन सहन है, एक नॉर्मल मिडिल क्लास फैमिली की वैसे ही मेरी भी है। तो हम बंगाली लोग ऐसे ही खा खान पान ऐसे ही करते हैं। तो आप लोग मेरे वीडियो देखिएगा तो आप लोगों को पता चलेगा। तो देखिए सारे पीस मैंने तल लिया है। अभी मैं यहाँ पर तेल में ना जीरा डाला है, साबुत जो जीरा है वो, और कटा हुआ एक प्याज। तो अच्छे से मैं फ्राई कर लेती हूँ प्याज को, और जीरा तो फ्राई हो ही गया है, अच्छा सा एक खुशबू छोड़ दिया है। और यहाँ पर मैंने प्याज को डाला है। और प्याज फ्राई होते होते यहाँ पर मैं डाल दूँगी आलू और कच्चा केला। तो सभी को एक साथ फ्राई करूँगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने हल्दी डाल दिया है और साथ ही साथ मैंने यहाँ पर केला डाल दिया है। हल्दी इसलिए डाल दिया है ताकि जो पानी है ना आलू का धो धो के डाल रही हूँ ना तो पानी जो है वो छींटे लगता है तेल में तो हल्दी डालने से नहीं लगता है, थोड़ा सा कम होता है। तो यहाँ पर देखिए अभी मैं नमक भी डाल दूँगी स्वाद के अनुसार और साथ में जो मसाला वगैरह डलेगा इस कड़ी में तो वो भी मैं डालूँगी। तो आप लोग देखिएगा मैं क्या क्या करती हूँ। तो इस तरह से एक बार बनाइएगा सब्ज़ी डाल के। तो अगर आप केले के साथ ना बनाओ तो परवल जो होता है ना, परवल भी फ्राई करके इस तरह से फ़िश के साथ बना सकते हो। हम बंगाली लोग इस तरह से बनाते हैं और सच्ची में बहुत टेस्टी होता है। अगर आप ट्राई नहीं किया है तो प्लीज़ ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है और अभी मैं डालूँगी यहाँ पर साबुत साबुत सॉरी साबुत नहीं जीरा पाउडर डालूँगी और साथ में डालूँगी लाल मिर्च का पाउडर। तो इतना ही मसाला मैं डालूँगी और कुछ नहीं। तो इसको डाल के गरम मसाला वगैरह नहीं डालूँगी। जो सब्ज़ी वाला होता है ना उसमें गरम मसाला नहीं डाला जाता है। सब्ज़ी का एक अलग से खुशबू होता है ना तो उसके टेस्ट अलग होता है तो वो खाने में बहुत अच्छा लगता है। अगर गरम मसाला डाल देंगे तो इसका जो टेस्ट है वो ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए सब्ज़ी को, मसाले को अच्छे से मैं फ्राई कर चुकी हूँ। थोड़ा सा पानी डाल के और अच्छे से पका लूँगी मसाले को और फिर मैं जितना ग्रेवी चाहिए होगा उतना हिसाब से मैं यहाँ पर पानी डालूँगी और जब पानी खौल आएगा अच्छे से तब मैं इसमें फ़िश डाल के बना लूँगी। तो चलिए ये है रेसिपी आप लोगों को बता दिया है और ये देखिए मैंने ये सब बना लिया है और एक फ़िश ना फ्राई किया हुआ मैंने रख लिया है अर्पित के लिए। इसको मैं कांटा वगैरह छान के इसको थोड़ा सा भरता टाइप का बना दूँगी फ़िश को और फिर मैं अर्पित को खिलाऊँगी चावल के साथ तो उसको ना पता नहीं चलेगा। तो ये देखिए सब कुछ बन गया है खाना। तो सभी को खाना वगैरह खिला लेती हूँ। पतिदेव को दे दिया था, वो खा लिए थे और वो अभी <laughs> मेरा वीडियो कर रहे हैं देखिए। और अर्पित भी खाना खा लिया है, उसको भी मैंने खिला दिया। उसके बाद मेरा खाते खाते ना तीन बज गया था। तो अभी मैं खाना खा रही हूँ, सारा काम करके, झाड़ू पोछा करके, फिर मैं नहा धो के आई थी और फिर मैं खाना अर्पित को खिलाई, अभी मैं खा रही हूँ। तो आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा है लाइक शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके मुझे इसी तरह सपोर्ट कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। सब अच्छे से रहिए, मस्त रहिए, फैमिली को खुश रखिए।